नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज Present Past and Future के इस स्पेशल एपिसोड में हम बात करेंगे एक ऐसे शख्सियत से जो एक राजनेता होने के अलावा एक बहुत संवेदनशील सोशल साइंटिस्ट और अध्यापक हैं। ये एपिसोड हिंदुस्तान के एक ट्रांजिशन पॉइंट में रिकॉर्ड हो रहा है। 21वीं सदी का दूसरा दशक अपने आखिरी पड़ाव पर है और देश की राजनीति एक चौराहे पर खड़ी हुई है। कैसा रहा ये बीतता हुआ दशक? क्या थी इस दशक की प्रमुख घटनाएँ? क्या हिंदुस्तान में मेजॉरिटेरियन राजनीति ने जड़ पकड़ ली है? क्या भारतीय लोग उन मुद्दों पर फोकस करेंगे जो उनके रोजमर्रे की जिंदगी को इफेक्ट करेंगे या फिर एक नोशनल ऑब्जेक्टिव के पीछे भागते रहेंगे? मेरे पास सवाल अनेक हैं और हम इन सब पर बात करेंगे मनोज झा से। वे राज्यसभा के सदस्य हैं और राष्ट्रीय जनता दल के एक प्रमुख थ्योरिटिशियन हैं। मनोज जी, इस कार्यक्रम में आने का बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
हम शुरुआत करेंगे एक स्टैंडर्ड इंटरव्यू के सवाल से जो प्रतिनिधि प्रतिद्वंदी फिल्म में सत्यजीत रे ने अपने फिल्म में दिखाया था कि एक उम्मीदवार को पूछा जाता है कि पिछले दस साल के सबसे अहम घटना क्या थी, तो वो जवाब देते हैं कि वियतनाम में प्रोटेस्ट।
जी।
कहा कि not man landing on moon, तो उन्होंने कहा कि नहीं, वियतनाम ये दर्शाता है कि आम आदमी में अभी भी लड़ने की क्षमता है, चाँद पे तो कभी ना कभी इंसान जाता ही। इसी तरह से पिछले दस सालों में दो चीजें देखने को आई। एक कि एक बहुत पोलराइजिंग सेंट्रलाइजिंग फिगर का राजनीति में इमरजेंस और एक तरह से सबको छटका के रख दिया, लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये दशक शुरू हुआ था युवा प्रोटेस्ट से, India Against Corruption, उसके खिलाफ आंदोलन, और खत्म होते होते युवा दोबारा से अपनी राजनीतिक सूझबूझ समझ दिखा रहे हैं और एक नए दौर की क्रिएटिविटी देखने को मिल रही है। क्या ज्यादा अहम है, जो डिप्रेशन के थ्रू से हम लोग निकले या आपको अभी भी कुछ उम्मीद नजर आती है?
देखिए, मैं सबसे पहले बात तो ये कहूँ कि कल आपके इस कार्यक्रम में आने से पहले कल मैं जामिया मिल्लिया गया था।
जी।
वो मेरी यूनिवर्सिटी भी रही है, मैंने अपने करियर की शुरुआत वहीं से की थी।
बिल्कुल।
तकरीबन दस हज़ार स्टूडेंट्स थे, सारे मज़हब, सारी जातियों के, और हाँ, रोज आते हैं, और मैं कपड़ों से नहीं भेद कर सकता था उनमें, मुझे सबके कपड़े कॉन्स्टिट्यूशनल फैब्रिक के लगे।
और रोज आते हैं, खत्म नहीं हो रहे हैं। बिल्कुल।
मुझे जो उम्मीद कल दिखी है ना, हम्म। मैं बहुत मायूसी में था बीते दिनों में जिसका आप जिक्र कर रहे थे कि एक मेजॉरिटेरियन इथॉस, हाँ 2019 के चुनाव और जो मैं सदन में चीजें देख रहा हूं, मैंने खुद लिखा भी था इस पर दो अखबारों में, मेजॉरिटी IN PARLIAMENT democracy के लिए एक शर्त है, होती है, लेकिन majoritarian parliament is antithetical to democracy.
खास तौर से 2019 के चुनाव के बाद। hmm
हम उस दौर में पहुंच रहे थे जहां ब्रूटलाइज किया जाए मेमोरी को, जहां ब्रूटलाइज किया जाए वॉइसेस ऑफ डिसेंट को, लेकिन अभी बीते दो हफ्तों में हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्सों से जो मैं देख रहा हूं, ये हमारे दौर का, इस मुल्क का अपना एंटी वियतनाम प्रोटेस्ट है।
हम्म।
ये मेरे दौर का एक ऐसा लग रहा है जैसे फ्रेंच स्टूडेंट्स मूवमेंट जो हुआ था 1968 में, जो नांतरे से शुरू होकर के पूरे यूरोप में फैल गया और जिसने सरहदों को की, की दीवारें खत्म कर दी।
हम्म बिल्कुल।
मुझे उसका आभास दिख रहा है और मेरा मानना है कि शायद इससे कुछ ऐसे संकेत मिले जो कि पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी एक नज़ीर हो।
हम्म नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपको भी मतलब यहाँ पे वियतनाम की जो प्रोटेस्ट हुए थे, वो जो पूरा जो लेट सिक्सटीज और अर्ली सेवेंटीज़ में कि का जो दौर चला था, भारत में भी EMERGENCY के खिलाफ जो विरोध हुआ था वो भी एक तरह से पूरी तरह से युवाओं ने किया था।
जी।
तो बड़ी विडंबना रही है कि जो लोग आज के जो सत्ता पक्ष के जो लोग हैं, प्रधानमंत्री से लेके बाकी लोग तक, ये लोग एक तरह से जो कहते हैं कि जो कट their teeth, जो राजनीति में इनके जो पहले कदम रखे गए थे वो EMERGENCY विरोधी आंदोलन या उसके पहले जो नवनिर्माण या फिर टोटल रेवोल्यूशन, संपूर्ण क्रांति का जो आंदोलन हुआ था, उससे शुरुआत हुई थी।
हम्म।
तो ये आपको विडंबना नहीं लगती? क्या ये अपने अतीत को खुद भूल गए, इतने ज्यादा पावर में विलीन हो गए हैं?
देखिए, विडंबना लगती है दो अर्थों में। पहला अर्थ ये कि जब EMERGENCY का आंदोलन हुआ, EMERGENCY के खिलाफ, तो वो सिर्फ कोई एक ये कहे कि इंदिरा जी के खिलाफ आंदोलन था या कांग्रेस, ना, वो एक अथॉरिटेरियन कैरेक्टर के बारे में था, अथॉरिटेरियन पॉलिटिक्स के बारे में था।
हम्म।
अगर सही ढंग से उस उन उन वैल्यूज को इनकलकेट किए होते तो शायद आज के दौर की सत्ता अथॉरिटेरियनिज्म से बचती।
हम्म।
ये जिस मॉडल के खिलाफ लड़े, इन्होंने उसी मॉडल को अपना लिया।
हम्म।
इन्हें लगा कि जो मेजॉरिटी इन्हें मिली है, it has it has given them a licence to go berserk.
हम्म।
वो नहीं है। मेजॉरिटी आपको मिली थी लेकिन अथॉरिटेरियन फीचर्स डेवलप करने के लिए नहीं मिली थी। इसलिए विडंबना दूसरी इस बात की है कि जिन जो दल कहते हैं कि हमारी विरासत थी कि हम EMERGENCY के खिलाफ लड़े, हम जेल गए, आज वो छोटी-छोटी बातों पर लोगों को जेल भेज रहे हैं, ब्रूटलाइज कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
सड़कों पर ऐसा लग रहा है कि अघोषित EMERGENCY है। तो जाहिर तौर पर आपने उस आंदोलन में अपनी भागीदारी से कुछ भी नहीं सीखा, क्योंकि कोई भी आंदोलन सिर्फ एक सर्टिफिकेट लिया और वो सर्टिफिकेट भी अब घिस गया, और उसमें कुछ बचा नहीं है।
सिर्फ आपने एक सर्टिफिकेट लिया, क्योंकि लोगों को आपकी बात पे विश्वास नहीं होता।
हाँ, मैं आपको एक छोटा उदाहरण दूं। एक पार्टी है जो हमारे साथ ही कभी किसी जमाने में थी, आज अलग है। उनके लोगों ने सदन में मुझसे कहा कि कांग्रेस के खिलाफ हम लड़े थे EMERGENCY में।
हम्म।
मैंने कहा आप कांग्रेस के खिलाफ नहीं लड़े थे, आप डिक्टेटरशिप के खिलाफ लड़े थे। आप ऐसे दौर के खिलाफ रहे थे जहाँ असहमति मतलब व्यक्ति और मुल्क एक हो गया था। आज भी व्यक्ति विशेष को ये मुगालता है कि वो और मुल्क एक है। तो आपने कुछ सीखा नहीं, बल्कि उस विरासत को आपने छत विछत किया जो EMERGENCY विरोध की विरासत।
पिछले दस साल की बात करें, हमको समझना है कि क्या वजह थी और क्या कारण थे कि जिस वजह से एक तरह से इतने सेंट्रलाइजिंग, पोलराइजिंग राजनेता उभरे, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री बने और एक तरह से हिंदुत्व का इतना वाइड स्प्रेड एक्सेप्टेंस कैसे हुआ समाज में?
देखिए, एक इसके लिए मैं अक्सर कहता हूँ, मेरे लिए बड़ा आसान है कह दूँ कि इस व्यक्ति ने या व्यक्ति विशेष ने, और मैं जब जर्मनी का इतिहास पढ़ता हूँ तो वहाँ मैं मैंने ये जाना, हिटलर डिड नॉट create, हाँ हाँ, Hitler did not create anti Semitic feelings, he did not create, he capitalised on that.
हम लोग डेंजरस टेरिटरी में बात कर रहे हैं।
तो सबटेरेनियन लेवल पर हमारा जो मॉडर्न नेशन का एक प्रोजेक्ट था, उससे कुछ काम छूट गए होंगे। जैसे सेकुलरिज्म हमारे प्रियम्बल में रहा, लेकिन सेकुलरिज्म को एक वैल्यू के रूप में चौक चौराहे गांव गलियों तक शायद हम नाकामयाब रहे पहुंचाने में। उसके कारण
मतलब कहीं एक बहुत डीप सेंस ऑफ प्रेजुडिस कहीं ना कहीं आम हिंदुस्तानियों के दिल में दूसरे समाज के बाकी वर्ग के लोगों में के प्रति रहा है।
यस मैं मानता हूं, मैं इसके लिए कहता हूं कि सबटेरेनियन लेवल पर एक हमने हमेशा एक व्यक्ति ढूंढने की कोशिश की, एक समुदाय ढूंढने की कोशिश की, जिसको हम कहते हैं अदरिंग, सबकॉन्शियस लेवल, हाँ, सबकॉन्शियस लेवल पर एक अदर, वो और अपनी कमजोरियों के लिए, बिल्कुल अपनी कमजोरी, अपनी असफलताएं, अपनी विफलता, हर जगह, हम्म हम्म
हाँ, सबकॉन्शियस लेवल में अदर अदर रहा है कि वो वो हाँ, और वही सब चीज के लिए जिम्मेवार है। क्रिकेट के मैच में वो हमारे खिलाफ है, हमारे खिलाफ सपोर्ट करता है वगैरह वगैरह।
बिल्कुल।
हाँ।
तो वो जो एक फीलिंग थी, चाहे वो परसेंटेज के हिसाब से 25% ही हो, 20% लोगों के जहन में हो, मैं समझता हूँ मौजूदा सत्ता प्रतिष्ठान के जो बड़े लोग हैं, उन्होंने उस फीलिंग को एक एक जो कहूँगा कि एक आवरण पहनाया और आवरण पहना करके उसको एक मेजॉरिटेरियन डायरेक्शन दिया। लेकिन मैं मायूसी पे खत्म नहीं करूंगा, लेकिन इस मुल्क को अगर मैं बताऊं, इसके अंदर अंदर एक अद्भुत विधा है, ये आगे बढ़ती है कभी-कभी किसी तानाशाही प्रवृत्ति के साथ भी, लेकिन इसके अंदर एक डेमोक्रेटिक वैल्यू भी है, जो हमारा सिविलाइजेशनल इथॉस है और जो किसी खास संस्था ने नहीं गढ़ा है, वो हमारे बनावट और बुनावट में शुरू से है, वो इसको काउंटर कर बैठती है।
हम्म।
झारखंड का मैं उदाहरण दूंगा कि हमको सब महाराष्ट्र का, हाँ,
नहीं, झारखंड का, उसके पहले महाराष्ट्र, हरियाणा भी मतलब उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा।
झारखंड डिसाइसिव है, क्योंकि झारखंड में अगर आप देखें, मैं क्यों कह रहा हूं, जो मेजॉरिटेरियन डिसीजंस इन्होंने लिए थे, तमाम जो टॉप मिनिस्टर्स हैं इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर, झारखंड के चुनाव में वही बोलते रहे।
हम्म। मुझे एक चीज समझ में नहीं आता झारखंड के कॉन्टेक्स्ट में, हार गई BJP, उनकी सरकार नहीं आएगी, विपक्ष में रहेंगे, लेकिन बहुत बड़ी हार है आ, कई सारे लेवल्स पे।
फिर भी BJP का वोट शेयर कैसे बढ़ता है?
देखिए, BJP का वोट शेयर एक तो मैं मानता हूं वो पीक कर चुका है, वो अटेंड कर चुके हैं। अब
लेकिन यही बात कि पीक कर चुका है, यही बात हम लोग कई दशकों से नहीं सुनते आ रहे हैं।
नहीं, नहीं, मैं, मैं जैसे आपको बताऊं कि आप अगर उन्नीस सौ अंठानवे के पहले देखें, बहुत दशक नहीं हुए हैं, बीस वर्ष बीते हैं, दो दशक।
हम्म।
उससे पहले उनका एक
नहीं, मैं दरअसल चूंकि मैं हिंदू राइट विंग के के बारे में अस्सी के दशक से लिखता रहा, तो मेरे को हमेशा कहा कहा गया कि आप बिला वजह अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं, ये अयोध्या आंदोलन से कुछ नहीं होने वाला है, इंडियंस आर इनहेरेंटली सेकुलर।
हम्म।
लेकिन धीरे धीरे हमने देखा कि किस तरह से अयोध्या आंदोलन के थ्रू, किस तरह राम मंदिर के थ्रू एक तरह से पूरी समाज का अप्रोच बदल दिया, किस तरह से जिसको ये लोग कहते हैं कि एक कल्चरल नेशनलिज्म, उसकी अवधारणा को किस तरह से हावी कर दिया देश के ऊपर।
नहीं, मैं इस मामले में आपके साथ हूँ। मैं जब आप लिख रहे थे, जब आप बोल रहे थे, तब भी हम देख रहे थे और हमारा मानना है कि बहुत सारी चीज़ें जो आपने उस वक्त आग, हमें आगाह किया था जिनसे, आज हम उनसे रूबरू हो रहे हैं।
जी। जी।
मैं उसी पीढ़ी का हूँ जिस पीढ़ी ने राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद के आंदोलन के दौरान अपनी पॉलिटिकल ट्रेनिंग पाई। मैं क्यों कह रहा हूँ कि लोकसभा चुनाव में 51 टू 57 परसेंट वोट शेयर था, झारखंड का उदाहरण दे रहा हूँ, आज 33 परसेंट है। एक लॉजिक होता है वोट शेयर का, ये अचानक डिप नहीं करता है। लेकिन मेरा मानना है कि झारखंड में इन्होंने एक नैरेटिव परोसा था और वो नैरेटिव, मैं सब लोगों के भाषण का कंटेंट एनालिसिस कर लीजिए, चाहे प्रधानमंत्री जी हों, गृह मंत्री जी हों।
नहीं, प्रधानमंत्री ने तो जाके वहां पे वो दुमका में जाके उन्होंने वो कपड़ों वाली बात कही थी, और उसके बाद मतलब पिछले पाँच साल से हम लोग देख रहे हैं किस तरह से इनके नेता जो हैं लिंचिंग एक्यूज को माला पहना रहे हैं, उनके कोर्ट केसेस में सपोर्ट कर रहे हैं, उनको लीगल एड प्रदान कर रहे हैं।
हाँ, कपड़ों वाली बात कही कि कपड़ों से पहचाने जा सकते हैं, बिल्कुल।
ये राजनेता का काम नहीं, ये स्टेट का काम है लीगल एड प्रदान करना।
नहीं, देखिए उसमें और भी क्या हुआ कि झारखंड के मुद्दों पर इन्होंने कुछ नहीं कहा। एक व्यक्ति हैं जो उत्तर प्रदेश के सीएम हैं, वो जामताड़ा में जाके बोला है कि कोई इरफान अंसारी जीतेगा तो मंदिर कौन कैसे बनेगा, और इरफान इरफान अंसारी तीस हजार वोट से जीते हैं और वहां माइनॉरिटी वोट सिग्निफिकेंट नहीं है।
हम्म, बिल्कुल।
तो कुछ पॉजिटिव सिग्नल्स हैं। मैं आपकी बात से इत्तेफाक रखता हूं कि हम सबको बहुत कुछ करना होगा in terms of secularisation of our polity. एक लिबरल डेमोक्रेटिक वैल्यू जो अक्सर बातों और किताबों में रह जाता है, उसको लेके ज़मीन पे उतरना। और ये जो नैरेटिव ये परोसते हैं, कई दफ़ा हमारी बड़ी पार्टियां इसमें फंस जाती हैं कि देश का मूड बदल रहा है। तो हमें ये याद रखना चाहिए कि जर्मनी में बत्तीस से पैंतालीस जो हिटलर कहते थे वही सच होता था।
और उनके खिलाफ कोई सुनना नहीं चाहता था। और आज हिटलर में उनके बारे में कोई सुनना नहीं चाहता, जर्मनी में आज उनके बारे में कोई सुनना नहीं चाहता।
जर्मनी से ही एक छात्र को भारत से भगा दिया गया क्योंकि उसने यहाँ के यहाँ के लोगों को याद दिलाया कि जर्मनी में क्या कुछ हुआ था और जिस तरह से जो पुलिस अब अत्याचार कर रही है कि किस तरह से इसकी सिमिलैरिटीज़ हैं जर्मनी में, तो ये भी एक पिक्यूलियर किस्म की आयरनी है।
आज हम्म। वो, वो इंटरनेशनली हमने आज एक मैसेज दे दिया कि this is no more the India of Gandhi and Nehru.
हाँ।
जब उस लड़के को निकाला गया होगा तो उसने आज देखा होगा कि जो शायद उसके पिता ने या दादा ने देखा होगा, उसने वो दौर हमारे यहाँ देख लिया। और पता नहीं उसके बाद हम विश्व गुरु का मैसेज किस रूप में देंगे और कैसे देंगे, ये मेरी समझ में नहीं आता।
मनोज जी, एक जो चीज़ हुई है, जो मोटे तौर पे जो ट्रेंड की बात करें हम पिछले दशक में, बहुत तरह से बहुत हद तक पॉलिटिक्स का एक पर्सनलाइजेशन हुआ है, जिसको हम लोग ये भी कहते हैं कि प्रेसिडेंशियलाइजिंग ऑफ ऑल इलेक्शंस, कि आप वोट किसी मुद्दों के या किसी सेट ऑफ इश्यूज के आधार पे नहीं दे रहे, लेकिन <clears throat> आप तय करें कि आपको प्रधानमंत्री, आपको मुख्यमंत्री कौन चाहिए।
हम्म।
<clears throat> तो क्या ये लगता है कि ये दौर चलता रहेगा या इसका कोई तोड़ आप लोगों के पास है?
देखिए, मैं अगर आप मुझसे पूछें व्यक्तिगत तौर पर, तो मैं प्रेसिडेंशियलाइजेशन और ये जो व्यक्ति केंद्रित विमर्श, मैं मानता हूँ it is inherently anti democracy या अनडेमोक्रेटिक चीज।
जी। हम्म। बिल्कुल।
और बाबा साहब 49 मुझे याद है कि उन्होंने खुल के कहा था ये बात कि वर्शिप से शायद धर्म में आपको सल्वेशन मिल जाए, पॉलिटिक्स में आपको गुलामी के अलावा कुछ मिलेगा नहीं। और ये मैं देख रहा हूँ कि इसमें बहुत सारे तत्व लगे हुए हैं ये कहने के लिए। अक्सर पूछ देते हैं चेहरा कौन, आपका चेहरा कौन। डेमोक्रेसी लूज करती रहेगी। मेरा मानना है कि मुद्दे, हम कोशिश करें कि मुद्दे महत्वपूर्ण हो, क्योंकि व्यक्ति विशेष के विमर्श में ना मुद्दे गौण हो जाते हैं।
हम्म।
और शायद ये लंबी लड़ाई है, लेकिन मैं चाहूँगा कि हो सकता है हमारे पास बहुत अच्छा चेहरा आ जाए अकॉर्डिंग टू मीडिया, क्योंकि ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वहीं चलती है कि कौन सा चेहरा अच्छा है, कौन सा चेहरा अब बनेगा। लेकिन मेरा मानना है कि चाहे ए के बदले, मोदी जी के बदले हम आ, थोड़ा लेसर मोदी जी ले आएँ या उसी तरह की चीज़, ये आ, मेरे मेरे मुल्क के लिए हमारी प्राथमिकताओं के लिए उचित नहीं है।
मुद्दों के आधार पे, इश्यूज के आधार पे राजनीति आप विपक्ष का देखते हैं आने वाले कुछ सालों में।
जी।
आ, पिछले दस सालों में हमने सबसे जब शुरू में जिक्र किया था कि शुरुआत हुई थी India Against Corruption, लोकपाल के ऊपर लेके हमने पहली बार देखा था कि किस तरह से पॉलिटिक्स के बाहर से भी लोग राजनीति में आके और बहुत इम्पैक्ट कर सकते हैं कि कोई आंदोलन चलाने के लिए आपको किसी लीडरशिप की ज़रूरत नहीं है। यही चीज़ हमको आज हिंदुस्तान में देखने को मिल रही है। जगह जगह पे हर दिन एक नया शहर, हर दिन नई नए चेहरे देखने को मिल रहे हैं। कोई नेता नहीं है, कोई किसी को लीड नहीं कर रहा है। आज हो सकता है कि राहुल गांधी जाके राजघाट में बैठे हों या आपके पार्टी के नेता जाके कहीं और जाके बैठे हों, लेकिन जनता खुद अपने आप विरोध और विद्रोह के मौके और प्लेटफॉर्म तलाश के ये निकल के आ रहे हैं। तो इस पूरे प्रोसेस में मतलब ये सडनली पोस्ट मतलब नियो लिबरल इंडिया में ये ये पॉलिटिसाइजेशन कैसे हुआ?
देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं हाँ।
हम लोग तो मान चुके थे कि पॉलिटिसाइजेशन खत्म हो गया, क्योंकि हम लोग तो ये मानते थे कि जो अपने कॉलेज के दिनों में थोड़ा बहुत मार्क्सवाद के आसपास से ना गुजरा हो वो कभी राजनीतिक के तौर पे सेंसिटाइज हो ही नहीं सकता है।
हाँ।
तो मेरे ख्याल से जो हम लोगों के बाद के जो जनरेशन है उसके बाद में के तो कोई जनरेशन नहीं है जो उस ईडीएम से निकले हों, जो ईडीएम से उन्होंने जो जो अपने आप को एंगेज किया वो तो रही नहीं है।
हम्म हम्म। देखिए मैं एक बात आपसे स्पष्ट तौर पर कहूँ, India Against Corruption जो आंदोलन था वो बहुत लिमिटेड था अगर मैं इस आंदोलन से कंपैरिजन कर, करूँ, और उसके अंदर बहुत सारे राइट विंग फीचर्स भी थे।
हाँ बिल्कुल।
मैंने खूब लिखा उस आंदोलन को लेकर के, मेरी कुछ शंकाएँ थी।
नहीं, वहाँ पे उसमें तो बहुत अच्छी तरह से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोगों ने इन्फिल्ट्रेट किया था।
हाँ, मैं मैं इसलिए हाँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हम्म हाँ, बस सेम ही है।
हम तो जानते हैं, हम लोगों ने तो बहुत लिखा भी था उस पीरियड में।
मैंने भी उसके मेरी मेरी अपनी शंकाएँ थी और वो निर्मूल नहीं हुई, वो बाद में सही साबित हुई।
हम्म। BABA RAMDEV मियरली एक मतलब प्लांट थे उस मूवमेंट के अंदर, पूरा का पूरा।
हम्म। नहीं, आप उनका वो भी पीछे का बैनर देखें, अगर उसकी इमेजरी, मेटाफर्स, वो सारा एनालाइज करें।
हाँ
इस आंदोलन को ये सरप्राइज मुझे भी किया। मुझे सबसे खूबसूरत चीज़ लगी कि देखिए, राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद पर जजमेंट आया, आपने कोई प्रोटेस्ट खास तौर पर नहीं देखा कहीं, सिंबॉलिज्म में कोई एक दो चार।
बिल्कुल।
आपने 370 देखा, सिवाय हम जैसे कुछ लोगों के, जनरली वो पूरा एक कैनवस को नहीं कवर कर पाया। लेकिन जैसे ही सीएए हुआ, स्पॉन्टेनियसली लोग सड़कों पे आए।
हम्म।
मेरा एक भांजा है, he is from IIT and IIM, he wrote to me कि मैं सो नहीं पा रहा हूं। उसकी सिटीजनशिप बाधित नहीं हो रही है, लेकिन he was not able to accept कि ऐसा क्यों हो रहा
क्यों? नहीं, उनके खिलाफ तो कुछ हो नहीं रहा है, फिर उनको क्यों परेशानी हो रही है?
है। नहीं, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लोगों का अपने CONSTITUTION से जो रिश्ता है, शायद हमारी कमजोरी थी कि हम नहीं समझ पाए। मैं आपको बताऊं, संविधान की बिक्री बहुत बढ़ी है उस दिन से। ये मैंने कहा है ऑन रिकॉर्ड लोगों को। ऐसे लोग जिनको मेरी, मुझे उम्मीद नहीं थी वो CONSTITUTION पढ़ेंगे। मेरी बेटी उसी कैटेगरी में थी, डीपोलिटिसाइज, बहुत मतलब नहीं था पॉलिटिक्स से। अचानक वो आज इस जगह पे लोगों के साथ उस, तो इसने क्या किया कि एक स्नोबॉल कर दिया।
हम्म।
और ये सब लोग जो आज कॉलेज में बैठ करके अपने करियर के लिए सोचते, suddenly they are concern about their constitution. और क्योंकि इस एक्ट में जो आप, जो सबसे मौलिक हमारा विरोध था, इसके बाद हमारे और इसराइल में कोई फर्क नहीं रहेगा।
हम्म।
अगर एक बार रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन को हम
वहाँ पे तो इसराइल में तो राइट टू रिटर्न है, वो एक तरह से सीए वही चीज़ है।
वही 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 मैं कह रहा राइट टू रिटर्न। तो ये अगर एक साथ एक एक बार एक्सेप्ट हो जाएगा तो शायद हमारे अलग अलग हलकों अलग अलग इलाकों में अलग अलग स्फीयर में भी फिर हम कल को ये नहीं कह सकते कि हम लिबरल डेमोक्रेटिक और सेकुलर स्टेट हैं। ये समहाव जो बच्चों के बीच में गया, स्टूडेंट्स के बीच में गया, ये किसी पॉलिटिकल पार्टी ने नहीं किया। मुझसे किसी ने कहा कि पॉलिटिकल पार्टी इंस्टिगेट कर रही है, पीएम कह रहा है। मैंने कहा अगर इतनी हमारी ताकत होती तो पावर में हम होते अभी, प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं होते।
जी, एक बात बताइए कि हम जिस दौर पे खड़े हुए हैं, जिस चौराहे की मैं बात कर रहा था, इसमें आप जो भी दिशा चलेंगे तो आप लोगों को साथियों की ज़रूरत है और जितना ब्रॉड बेस्ड हो सकता है उतना होगा। तो क्या महाराष्ट्र मॉडल आगे जाके देखने को मिलेगा हमको, या लाइक माइंडेड पार्टीज के साथ काम करने का जो पुराना जो मॉडल था, जो इस मॉडल में आप लोगों ने 2015 में जो बिहार में जो चुनाव लड़ा था, जो सक्सेसफुली लड़े थे, तो वो मॉडल रहेगा, या इसको हर एक के पास्ट को नहीं देखेंगे लेकिन प्रेजेंट में उसकी क्या पोजीशन है इसको देखते हुए आगे बढ़ेंगे?
देखिए, मेरा मानना है कि हम सबने सरेंडर सा कर दिया था, लगभग एक स्पेस दे दिया था कि शायद अभी नहीं हो पाएगा। ये sense of despair, hopelessness political parties में भी चली गई, लीडरशिप में भी थोड़ी बहुत चली गई। एक व्यक्ति, मैं नाम जरूर लेना चाहूंगा, who never gave up, Lalu Prasad ji.
हम्म।
वो जिस भी कंडीशन में रहे, उन्होंने कहा ये उनकी एक ही उनका कहना था कि जब तक आप अपने मुद्दों के आधार पर राजनीति नहीं करोगे, 24 घंटे सातों दिन लोगों के बीच में नहीं, पॉलिटिक्स को ट्विटर और फेसबुक से नीचे उतरना होगा।
हम्म।
ये इंस्ट्रूमेंट इंपॉर्टेंट है, मैं मानता हूं, लेकिन बीते कुछ वर्षों में तमाम टॉप पॉलिटिकल पार्टीज ट्विटर पे ही
लेकिन इस जो जो फिलहाल जो एन सी ए और एन आर सी के खिलाफ जो आंदोलन देखने को मिल रहा है, उसमें तो एक बहुत कनेक्टिंग बॉन्ड सोशल मीडिया का है। खबर कैसे फैल रही है?
नहीं नहीं नहीं, वो बॉन्ड है। मैं ये कहना चाह रहा हूं, ये आंदोलन किसी विपक्षी पार्टी ने जन्म नहीं दिया, इट इज स्पॉन्टेनियस.
हाँ,
इसकी सबसे बड़ी खूबी है कि स्पॉन्टेनियस है।
तो पॉलिटिकल पार्टीज ऑपोजिशन के लिए तो ये लॉस है क्योंकि वो लीड नहीं ले पाए जबकि स्पॉन्टेनियसली आया।
नहीं, मैं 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 तो मानता हूं कि पॉलिटिकल पार्टीज के लिए एक लेसन है। This is how politics should be. आपको सड़क पे आने में गुरेज नहीं करना चाहिए।
तो इस मूवमेंट का अल्टीमेटली जाके अगर देश की राजनीति में कोई एक्चुअल इम्पैक्ट करना है तो इसको इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के साथ सिनर्जाइज करना पड़ेगा। चूंकि ये आंदोलन जो है किसी संगठन द्वारा नहीं चलाई जा रही है, तो अल्टीमेटली ये जो विरोध में और विद्रोह करने वाले जो युवा हैं आज के, और जो गैर युवा भी जो लोग हैं, तो इनको किसी ना किसी पॉलिटिकल प्रोसेस या पॉलिटिकल अलायंसेस के साथ जुड़ना पड़ेगा।
हम्म।
अगले साल बिहार में चुनाव होंगे, तो बिहार का जो आज जो अनसेटल्ड और जो एंग्री यूथ है, इसको आप लोगों को एनलिस्ट करना पड़ेगा, तो ये कैसे कर सकेंगे?
देखिए, मैं तो ये चाहूँगा अभी भी आइडियली, क्योंकि इसकी जो प्योरिटी है इसकी जो खूबसूरती है इसके ऑटोनॉमस और इंडिपेंडेंट रहने में ही है। अभी इंडिपेंडेंस ऑटोनॉमस बॉडी जो कि बहुत ही बहुत ही क्रिएटिव है। आ, मैं मैं तो कभी सोच भी नहीं सकता था कि CONSTITUTION को इतने आसान लफ्जों में वो पीढ़ी समझाएगी जिसके बारे में हम लोगों का दिमाग में था कि ये अपॉलिटिकल है या डीपोलिटिसाइज।
हम लोगों को बहुत एब्स्ट्रैक्ट लगता था।
हाँ, एब्स्ट्रैक्ट लगता था, लगता था कि ये अपनी जिंदगी में है, all of them have become an island. We never realised they have a huge potential to connect with thousands of islands across. तो मेरा, मैं अभी भी कहूँगा कि मेरी पॉलिटिकल पार्टी, मैं एक पॉलिटिकल पार्टी का नुमाइंदा हूँ, लेकिन इस आंदोलन को मैं चाहूँगा कि ये ऑटोनॉमस चले।
हम्म
हाँ, जब एक बार कोई आंदोलन खड़ा होता है ना, जैसे जेपी आंदोलन खड़ा हुआ, सारे स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स में नहीं आए, लेकिन उसका एक डायरेक्शन अपने आप मिल गया।
हम्म
जैसे फ्रेंच स्टूडेंट मूवमेंट को भी अगर देखें कि वो उसका जब उभार हुआ वो पावर के लिए नहीं गए, बल्कि वन इंसिडेंट जो मैं आपको शायद आपको पता भी होगा कि de Gaulle was willing to resign, लेकिन स्टूडेंट्स की दिलचस्पी नहीं थी उसमें।
हम्म बिल्कुल। सोबोन का जो है, बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मैं चाहता हूं कि ऑटोनॉमस रहे।
वो तो सोच बदलना चाहते थे।
हाँ, बस जो ये सक्सेसफुल होंगे, and they have given a message to us that you need to rise to protect the constitution. वहां हमें कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि that is the basic minimum which shall be a unifier for all political parties.
एक हम लोगों की बातचीत का सिलसिला ख़त्म करते करते हम लोग ये जो विरोध देखने को मिल रहा है, इसके पीछे एक बहुत साइडवेज एक पैरेलल नैरेटिव चल रहा है, वो कि स्टेट गवर्नमेंट्स बोल रही है कि आपने सीएए तो पास कर दिया, आपने एनआरसी के बारे में आपकी जो भी पोजीशन है, प्रेजेंट को बिलीव करें या पास्ट को बिलीव करें या फ्यूचर को बिलीव करेंगे, हमें पता नहीं है। आपके पास्ट में बहुत कुछ एनआरसी के बारे में बोले तो एक मोदी जी के बोल देने से मतलब ये मैजिक वैंड नहीं है कि सब कुछ इरेज हो गया।
हम्म, हम्म।
तो स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं बोल रहे हैं कि हम नहीं करेंगे, जिसमें बिहार भी है। तो क्या वहां पे बिहार में चुनाव आने वाले?
मैं एक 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 बात मैं कहना चाहूंगा, सिर्फ बिहार ही नहीं, ये तमाम जो तीन चार चीफ मिनिस्टर जिनके सुर अचानक बदले हैं, ये असहमति के इस विशाल आंदोलन के बाद बदले।
जी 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 जी।
सीएए पर जैसी जैसी तकरीरें इन्होंने की थी, अगर उस तकरीर का हिस्सा सुना दिया जाए लोगों को, तो लोगों को पता चल जाएगा कि इस इन दलों की पोजीशन एनआरसी पे भी कमोबेश वही है। इन्होंने उम्मीद नहीं की थी, हम आपने भी उम्मीद नहीं की थी इतना स्वतः स्फूर्त आंदोलन देश के अलग अलग हिस्सों में होगा, जिसमें लोग कपड़े से नहीं पहचाने जा सकेंगे और जिसका फ्लैग होगा नेशनल फ्लैग, द ट्राई कलर। उसके बाद इनमें से कुछ के सुर बदले हैं और जाहिर तौर पर वो इलेक्ट्रल प्रॉस्पेक्ट के हिसाब से, लेकिन लोग अब उसी सोशल मीडिया पर देखें, लोग उनके बारे में जो कमेंट कर रहे हैं वो सीधे तौर पर कहता है कि ये हाफ हार्टेड पोजीशन नहीं चलेगा।
सत्ता पक्ष के खिलाफ जो अलायंस आप लोगों को बिहार में खास तौर से बनाना पड़ेगा, दिल्ली में तो खैर ऑलरेडी एक विपक्ष पार्टी है, काफ़ी पावरफुल आम आदमी पार्टी है। तो बिहार में मान लीजिए जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वो अपने सुर और बदलना चाहें और अगर 2015 के इक्वेशन को रिवाइव करना चाहते हैं तो आपकी पार्टी क्या एग्जामिन करेगी या वो दरवाजे बिल्कुल बंद हैं?
देखिए, आप आपको थोड़ा पंद्रह याद करना होगा।
हाँ, नहीं, हमको बहुत अच्छी तरह से याद है।
पंद्रह में हाँ बड़ी बड़ी पार्टी होने के बावजूद Lalu ji went all out of his way, ताज रखा कि नहीं तुम रहोगे, तुम ही को रहना है, नंबर्स मैटर नहीं करते हैं।
हाँ। हाँ, बिल्कुल।
कई दफ़ा जब हमारे विधायक भी छोटी मोटी शिकायत करते थे,
आप लोगों के ज़्यादा लेजिस्लेटर्स थे, फिर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही बने।
हाँ मतलब मैं आपको दूसरा उदाहरण देता हूँ, छोटे मोटे मुद्दों के लिए हमारे लेजिस्लेटर्स भी अगर शिकायत करते थे तो लालू जी कहते थे नहीं ये सरकार चलनी जरूरी है, छोड़ो।
हम्म,
उसके बाद जो हमारे साथ हुआ, और छोड़ दीजिए हमारे साथ जो जो हुआ उसको मैं अभी ना भी कहूँ, लगेगा कि हम अपने व्यक्तिगत इसके, सर 370 आपने जिस तरह की तकरीर करके, ये जेपी लोहिया का नाम लेते थे ना, जेपी की चिट्ठी मैंने पढ़ के सुनाई थी सदन में, अगर आज जयप्रकाश जी होते तो वो SATYAGRAH पे बैठ गए होते अपने 370 के माध्यम डिसोन कर देते।
हम्म, हम्म। वो इन लोगों को डिसोन कर दिए हो।
दूसरी बात, चलिए फिर भी जब सीए आया उसके बाद जिस तरह के भाषण हुए और जो कहा गया, मैं समझता हूं कि उसके बाद शायद अगर हम कोई कोशिश भी करें कि अगर ऐसी संभव, people will disown us, people will not forgive.
आखिर में सवाल, हम लोग मतलब काफ़ी प्रेडिक्टेबल सा सवाल पूछ रहा हूँ, दशक खत्म होते होते क्या सबसे बड़ी मैसेज आपको लगता है कि आने वाली पीढ़ी को देखना चाहिए? आप क्या यूज़ करना चाहते हैं इस प्लेटफॉर्म को?
मैं तो मैं तो सीधे कहूंगा कि ये बापू का वन फिफ्टी एथ ईयर भी है
जी,
और हम बस अपना संविधान बचा लें। हमने बहुत कुछ खोया है, बहुत कुछ पाया भी है, लेकिन बहुत कुछ खोया है। अब ये खोने की का सिलसिला खत्म हो। संविधान एक ऐसी किताब है, अगर वो ना हो तो ना राजनीति है ना लोकनीति है। तो मैं तो यही चाहूंगा कि हम, आप, हमारे छात्र, युवा, किसान, मजदूर, बस किसी तरह संविधान बचा लें।
ये भी याद रखने की ज़रूरत है, आपने बापू के डेढ़ सौ साल के बारे में बोला, ये भी खिलाफत आंदोलन के सौ साल हैं, हिंदू मुसलमान यूनिटी का मेरे ख्याल से उससे बेहतर एग्जाम्पल आज भी हमको देखने को नहीं मिलता है।
यस, हम्म,
तो धन्यवाद।
नहीं, शुक्रिया बहुत बहुत,
हम इसी बात पे उम्मीद करते हैं कि मतलब 2019 से एक नया तरह से एक इंटर कम्युनिटी रिश्तों का दौर शुरू होता है, जो आज के जो प्रोटेस्टर्स हैं वो दिखा रहे हैं।
बिल्कुल।
इसमें कोई दो राय नहीं कि ये बीतता हुआ दशक उलट फेर का रहा है। एक तरफ दक्षिणपंथी ताकतों ने अपनी जगह बनाई है, वहीं दूसरे तरफ युवाओं ने भाईचारे में अपनी आस्था फिर से जताई है।
भारत में दो तिहाई से ज़्यादा लोग 35 साल के कम आयु के हैं। उनके हाथ में भविष्य की दिशा है। हम उम्मीद करते हैं कि इस एपिसोड से मनोज झा की बातों से आप सबको कुछ सोचने को मिला होगा। नमस्कार।